Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ राम लड्डू, जो बहुत ही फेमस है दिल्ली में। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाना कैसे है। सबसे पहले मैं बनाऊंगी इसकी चटनी। तो मैंने लिया है तीन चार पत्ते हैं ये मूली के, बिल्कुल फ्रेश। मैंने इन्हें अच्छे से वॉश कर लिया है और इस जार में डाल दिया है। और ये थोड़ी सी धनिया है, इसे भी मैंने वॉश करके डाल दिया है। दो इंच का अदरक है, बिल्कुल बारीक बारीक मैंने पतला पतला काट लिया है। थोड़ी सी हरी मिर्ची है, आप अपने स्वाद के अनुसार डालें तीखा वीखा, और जितना आप तीखा खाते हो। और ये है पुदीना, सूखा पुदीना है, मैंने इसे स्टोर करके रखा था तो ये सूख चुका है, काम आता रहता है इसे। आपके पास फ्रेश पुदीना है तो आप दो चार पत्तियां डाल दीजिए फ्रेश पुदीने की। गुड़ है, गुड़ मैंने थोड़ा सा मिठास रखा है चटनी में, अगर आप नहीं डालना चाहते तो मत डालिए, कोई बात नहीं। और यह है आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर तीखा, और ये एक चम्मच है नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। इसमें मैंने एक नींबू का रस डाला है, दो चम्मच है पानी, और इसे हम अच्छे से मिक्स करके इसकी चटनी बना लेंगे बिल्कुल। ये देखिए चटनी हमारी बिल्कुल बनके रेडी हो चुकी है। इसे मैं अब एक कटोरी में कर लूँगी सर्व। एक कटोरी हमारी चटनी बिल्कुल बनके तैयार हो गई है। और इधर ये मूंग की दाल मैंने भिगो दी थी, दो कटोरी मूंग की दाल है ये, रात भर मैंने भिगोया था इसे। और अब मैं इसको इस जार में डालकर, ये हम चटनी वाले जार में इसे पीस लेंगे ताकि जो चटनी का फ्लेवर है वो बहुत अच्छे तरीके से इसमें भी आ जाए, उसमें अच्छा टेस्ट आ जाएगा। और मैं इसे इसमें डालकर अच्छा सा बिल्कुल फाइन आपको बिल्कुल पीस लेना है। अब इसे ढक्कन ढक देंगे हम। ये देखिए बिल्कुल फाइन हमने इसे पीस लिया है। अब मैं इसे एक बड़े बर्तन में निकालूंगी और आधा चम्मच हम डालेंगे इसमें सोडा। ये मीठा सोडा है, बेकिंग पाउडर मीठा वाला। और अब ये है एक चम्मच नमक। अब इन दोनों को हम कर देंगे मिक्स और इसे आपको जब तक ऐसे लगभग आपको 10 मिनट कंटिन्यू ऐसे ही करते रहना है ताकि ये काफ़ी अच्छा सा फ्लफ़ी हो जाए और हमारे पकौड़े काफ़ी फूले फूले और सॉफ्ट बने। देखिए लगभग 10 से 15 मिनट मैंने इसे किया है हाथों से और इस तरीके से हमें हाथों में लेना है और छोटी छोटी पकौड़ियाँ निकाल लेनी है। अब मैं गैस पे रखूँगी कढ़ाई और जब हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें सारी पकौड़ियाँ डाल देंगे। ऐसे कर करके थोड़ी थोड़ी आप छोटी बड़ी जैसी आपको पसंद हो आप उस हिसाब से बना सकते हैं। थोड़ा थोड़ा हमें ऐसे हाथ में लेकर इसे ऐसे पूरा भर देना है इसके अंदर। ये देखिए बहुत जल्दी इसमें सोडा डाला था हमने, ये काफ़ी फूल गए हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए और अब मैं इसे उलट पुलट कर अच्छे से सेक लूँगी। मीडियम आंच पर आपको इसे सेक लेना है ताकि ये करारे हो जाएं, क्रंची हो जाएं खाने में, अंदर से सॉफ्ट बाहर से क्रंची, बहुत मज़े आ जाएंगे खाने में। ये देखिए बिल्कुल रेडी हो गए। शेप थोड़ी बिगड़ गई बट इट्स ओके, हमें खाना है इसे। अब मैं इसे इसी तरीके से मैं सारे पकौड़े निकाल लूँगी अपने। इसी तरीके से हम सारे पकौड़े बना लेंगे। ये वाला बैच मैंने थोड़ा बड़ा बनाया है, इसमें थोड़े बड़े पकौड़े मैंने बनाए हैं। और इसे भी हम उल्ट पुलट कर सेक लेंगे। ये देखिए कितनी जल्दी फूल गए हैं ये। और ये देखिए हमारे पकौड़े बिल्कुल काफ़ी बड़े बड़े बने हैं, ये बन के बिल्कुल तैयार हैं। बिल्कुल जैसे आप लाजपत नगर में लेते हो ना, वही वाले राम लड्डू बिल्कुल बन के तैयार हुए हैं ये बड़े बड़े। और एक मूली लिए मैंने, आ, इसे हम ऐसे छील लेंगे। इसका जो छिलका है ना ऊपर का, उसे हम निकाल देंगे, जो भी होता है छील के इसे मैं कद्दूकस करूँगी। और कद्दूकस करने के लिए आपको ये मोटा वाला यूज़ करना है, जो मोटा वाला कद्दूकस होता है ना हमारा, इस टाइप से ये वाला यूज़ करना है। और आपको कद्दूकस जैसे मूली सीधी करते हैं ना, इस तरीके से नहीं करनी है, आपको टेढ़ा करना है और लंबा लंबा खींचना है, ऐसे ऐसे आपको लंबा लंबा ऐसे ऐसे खींचना है इसको, ताकि जो हमारी जो मूली के आप देखते हो ना बाहर हम मार्केट में लेते हैं, उनकी कितनी मूली जो होती है कद्दूकस करी कितनी लंबी लंबी होती है। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इसे कद्दूकस किया, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए कितने लंबे लंबे इस तरीके से निकले हुए हैं, बिल्कुल इसी तरीके से वो लोग भी ऐसे ही मैंने देखा है उन्हें खुद अपने आंखों से बनाते हुए, तो इसी तरीके से वो बनाते हैं। अब मैं इस प्लेट में अच्छे से बड़े वाले मैं डालूँगी, इसमें छोटे वाले मैंने निकाल दिए। और मैं इस पर अब थोड़ा सा अपना मूली जो हमने कद्दूकस किया है वो ऐसे हम रख देंगे इसके ऊपर, और चटनी रखेंगे हम, हरी चटनी है, आप लाल चटनी का यूज़ भी कर सकते हैं, वो लोग लाल भी हरी दोनों डालते हैं। तो थोड़ी सी मूली अब थोड़ी नीचे, थोड़ी चटनी, थोड़ी उसके ऊपर, और ये थोड़ा सा सॉस है हमारा, मैंने सॉस और चटनी मिक्स कर लिया है और इसे भी हम यूज़ कर लेंगे, इसे भी, भी लगा देंगे ऊपर से। बिल्कुल तैयार हो गई हमारे राम लड्डू। वाओ, खाने में इतने मज़ेदार हैं ये। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और एक बार अपने घर पर ज़रूर बनाइए इसे। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, बाय बाय।